कहानी शुरू होती है एक पपिट थियेटर से, जहां बैस्टर नाम का एक पपेट मास्टर लोगों को अपना पपेट सू दिखा रहा होता है। वो इस काम में बहुत ही माहिर था, वो एक मैजिकल डिस्क की मदद से उन पपेट में जान डाल देता था, जिसकी वज़ा से लोगों को उनका परफॉर्मेंस बहुत पसंद आता था, पर बैस्टर के और अच्छा बनने की जिद ने उसमें घमंड और लालच पैदा किया, वो सारे पपेट्स बैस्टर को उस डिस्क से छेलचार करने से मना करते हैं, क्योंकि उन्हें नहीं पता कि उस डिस्क में चेंज़िज करने से क्या होगा, पर बैस्टर उनकी एक नहीं सुनता है, और वो उस डिस्क में कुछ चेंज़िज करके उसे ओन कर देता है, उस डिस्क क देखकर वो तीनों पपेट्स भी बहुत डर रहे होते हैं अब यहां से सीन सिफ्ट होती है और हम हर्वी नाम के एक लड़के को देखते हैं जो अपने डॉग जेरी के साथ अपनी सैकल से स्टंट करता हुँ अपने घर पहुँचता है वहां से उसकी दोस्त मोनिका मिलती है हर्वी उससे कहता है कि आज उसने एक नई गेम खरीदी है जिसका नाम पपेट माश्टर है और वो अपने घर के अंदर जाने लगता है मोनिका उससे कहती है कि स्कूल ट्रिप के लिए अपने पैरेंट्स से पर्मीशन लेना मत भूलना हर्वी घर आकर देखता है उसके डैड अपने म्यूजियम का परजेंटेशन बनाने में बीजी है वो अपने कमरे में चला जाता है और अपना नया गेम खेलने लगता है तभी कुछ दिर बाद उसके डैड उसके कमरे में आते हैं वो जल्दी से अपना गेम को छुपा कर पढ़ने का नाटक करने लगता है उसके डैड उससे कहते हैं कि वो काम पे जा रहे हैं और उसे सारा दिन गेम खेलने से मना करके वहां से चले जाते हैं उनके वहाँ से जाते ही आरवी फिर से गेम खेलने में बीजी हो जाता है वो गेम खेलने में इतना बीजी था कि उसे पता भी नहीं चलता है कि कब रात से वापस सुबा हो गई उसने पूरा गेम खत्म कर लिया था अब उसे सिर्फ अपना नाम इंटर करना था जिससे वो उस game के hall of fame में सामिल हो जाएगा वो बहुत खोस हो जाता है तब ही उसे आवाज आती है कि उसके dad घर आ चुके है वो तुरंद game को एक board से छुपा कर सोने का नाटक करने लगता है उसके dad देखते हैं कि वो अभी तक सो रहा है वो उसे देखने जाते है पर harvý के जूसों पे पैर पड़ने की वज़ा से वो वहीं गिर जाते है और इसी के चलते harvý का computer भी दिखने लगता है वो जल्दी से उसे चुपाने की कोसिस करने लगता है पर उसके डैड देख लेते हैं और उससे गुस्से में कहते हैं कि वो फिर से सारा दिन गेम खेलता रहा हरवी जल्दी से अपना नाम टाइप करने लगता है पर उसके डैड उसके हाथ से जोआइस्टिक छीन लेते हैं और छीना जप्टी में हरवी का कम्प्यूटर तूट जाता है हरवी अपने डैड से गुस्सा होकर चला जाता है वो कहता है कि वो कभी उससे प्यार नहीं करते हरवी अपने स्कूल के लिए निकल जाता है वो घड़ी में देखता है कि वो बहुत लेट हो चुका है थे, वहाँ दो वरकर अपने JCB से उस म्यूजियम को तोड़ने के लिए बढ़ते हैं, पर जेरी उन्हें रोकने लगता है, हर्वी भी उन्हें रोकने के लिए वहाँ आ जाता है, वो एक पत्थर उठा कर उनकी तरफ फेकता है, जो उस JCB के इंजन में चली जाती है, जिसकी वज़े से वो खराब हो जाता है, और वो JCB आट अफ कंट्रूल हो जाता है, वहीं कुछ दूर पे मोनीका भी छुपकर ये देख रही थी, वो भी हर्वी के चलते अपने ट्रिप पे नहीं गई थी, हर्वी के डैड वहाँ के मेर को कॉल करके उस म्यूजियम को तोड़ने स मना कर रहे थे, क्योंकि वो उनकी सहर की एक बहुत पुरानी धरोहर है, जिसे उन्हें अच्छे से समाल कर रखना चाहिए, पर मेर उसे बताता है कि अब तक तो वो म्यूजियम तूड भी चुका होगा, वो जल्दी से म्यूजियम की तरफ भागता है, इधर JCB के आगे का ह आमरा दिखाई देता है, जहां बहुत से डरावने दिखने वाले पपेट्स रखे हुए थे, हार्वी को वहां मॉनिका भे मिलती है, तभी हार्वी को वहां दिवार पे एक डिस्क दिखाई देता है, जो उसे उसके जॉयस्टिक की तरह ही लगता है, वो उसे वहां से निक मुजियम तक पहुंच चुके थे, वो देखते हैं कि मुजियम तो अभी भी सही सलामत है, हर्वी मोनिका और जैरी उपर एक बहुत बड़े रूम में पहुंच चुके थे, वहाँ उन्हें बहुत से पपेट्स दिखाई देते हैं, तभी वहाँ उन्हें वही तीन बैस्टर क पहले की तरह एक खुबसूरत बना सकते हो, मोनिका उन्हें से कहती है कि ये कोई थे, नहीं बलकि म्यूजियम है, जो कि कुछ दिनों में ही तोड़ दी जाएगी, वो तीनों वहाँ से जाने लगते हैं, तब वो तीनों पपेट्स उन्हें अपने पुराने मास्टर, बैस्टर की कहानी एक प्ले के जरिये बताते हैं, कि कैसे उनके मास्टर ने पावर के नसे में अंधे होकर अपने पर उसके बाद उसे इस डिस्क के पावर ने हमीसा के लिए कैद कर लिया, डिमपिट हर्वी से कहता है, कि वो चाहते हैं कि वो उनका नया मास्टर बने, और उनके ग्रेटिस्ट मास्टर के हौल अफ फेम में सामिल हो जाएं, ये सुनके हर्वी को उसके गेम की याद आती ह और वो उनकी मदद करने को तैयार हो जाता है, वो हर्वी को ये डिस्क वहाँ उपर सेंटर में रख देने को कहते हैं, जिससे उनके बाकी के पपिट्स जिंदा हो जाएंगे, हर्वी डिस्क के पीछे एक बटन के बारे में पूछता है, ब्रेनी उससे वो बटन को हाथ निकाल सकता था, और हर्वी उस डिस्क की मदद से उसे कंट्रोल कर सकता था, ब्रेनी हर्वी को वो डिस्क को उसके सही जगा पे रख देने को कहता है, जो बिलकुल उनके उपर था, तब ही वहाँ हर्वी के डैड अंदर आ जाते हैं, सारे पपिट्स अपने आपको छुप करने लगता है, और उन्हें वो मैजिक डिस्क भी दिखाता है, और उन्हें सब कुछ बताता है उस मैजिकल डिस्क के बारे में, और उन्हें सब कुछ बताता है उन पपिट्स के बारे में, पर उसके डैड उसकी कोई भी बातों का भरोसा नहीं करते हैं, उन्हें लगता है कि कभी भी उसके डैड उस पे भरोसा नहीं करते क्योंकि उन्हें सिर्फ अपने म्यूजियम से प्यार है उसके डैड भी सोचने लगते हैं कि वो हर्वी पे कुछ जादा ही गुस्सा कर गए और वो उस डिस्क को उसे वापस देने लगते हैं तभी पीछे से ग्रमपी उन्हें मार कर गिरा देता है और वो बाकिसा भी पपेट्स डिस्क को गिरने से बचाते हैं ब्रेनी वो डिस्क हर्वी को दे देता है और जल्दी से उसे उपर वहां लगा देने को कहता है हर्वी उस ड्रैगन पे बैट जाता है और उपर की तरफ जाने लगता है उसके डैड उसके पीछे भागते हैं और वो उस ड्रैगन की पूछ में लटक जाते हैं किसी तरह हर्वी उपर तक पहुँच पाता है उसके डैड अभी भी वहीं हवा में लटके हुए थे वो हर्वी को मना कर रहे होते हैं पर हर्वी उस डिस्क को वहां सेंटर में लगा दीता है, जिसके बाद वो पूरा म्यूजियम उपर आस्मान की तरफ जाने लगता है, ब्रेनी उसे कहता है कि ये डिस्क को स्टॉम क्लाउड से इनर्जी मिलेगी, और सारे पपेट्स जिन्दा हो जाएंगे, कुछ देर में ही उनका म्यूजियम अस्टॉम क्लाउड तक पहुँच चुका था, और उससे डिस्क को इनर्जी मिलती है, जो वहां बाकी के पपेट्स तक पहुँचती है, और वो सब जिन्दा होने लगते हैं, पर तभी हर्वी के डैड आकर उस डिस्क को निकाल देते हैं, और वो म्यूजियम वापस से नीचे अपने जगा पे आ जाता है, हर्वी अपने डैड पे बहुत गुश्सा करता है, कि वो कब उस पे बिलीव करना सुरू करेंगे, वो जाकर डिस्क को उठाता है, जहां वो डरावने से दिखने वाले पपेट्स रखे थे, हर्वी उन सारे पपेट्स को भी जिन्दा करने का सूचता है, सब उसे ऐसा करने से मना करते हैं, पर हर्वी कहता है कि वो अब एक मास्टर है, इसलिए वो इन सब को भी जिन्दा करेगा, वो उन सब को जिंदा करने की कोशिस करने लगता है पर वो डिस्क काम नहीं कर रहा था वो उस डिस्क के पीछे के बटन को दबा देता है उसके ऐसा करते ही वहाँ नीचे से एक बॉक्स निकलता है जिसमें उन पपेट्स का पुराना मास्टर बैस्टर होता है बैस्टर अपने power से वहां के पपेट्स को जिन्दा करने लगता है जो सब उसके गुलाम थे गरंपी उसे ये सब बंद करने को कहता है पर वो उसे और ब्रेनी को भी अपना गुलाम बना लेता है हरवी अपने डिस्क की मदद से उसे रोकनी की कोशिस करता है पर बैस्टर उसे वो डिस्क उसे दे देने को कहता है पर हर्वी उससे कहता है कि वो उसे हरा कर इन सब को उसकी गुलामी से आजाद करवा देगा बैस्टर उस पे हमला कर देता है और उससे वो डिस्क छेनने के कोसिस करने लगता है हर्वी को बचाने के लिए उसके डैड आ गया आते हैं पर बैस्टर अपने पावर से उन्हें भी एक पपिट बना देता है और वहाँ के सारे पपिट हर्वी को पकड़ने के लिए उसकी तरब जाते हैं बैस्टर हर्वी के हाथ से वो डिस्ट छेन लेता है वो तीनों किसी तरह अपने आपको उन पपिट से बचा कर वहाँ के दरवाजे के थुरू एक दूसरे रूम में आ जाते हैं वो जगा उन्हें एक लैब की तरह लग रही थी यह वही जगा थी जहां बैस्टर ने उस डिस्क में चेंजेज किये थे मोनिका हर्वी से कहती है कि उन्हें बैस्टर से वो डिस्क हसिल करनी होगी तब ही उसके डैड और वो पपेट्स वापस आ सकते हैं हर्वी को वहाँ बैस्टर की तस्वीर दिखाई देती है जिसमें उसके हाट की जगा वो डिस्क लगी थी वो अब वहाँ से बाहर निकलने की कोसिस करने लगते हैं तब ही जेरी उन्हें एक रास्ता दिखाता है वहाँ एक लिफ्ट थे उपर जाने के लिए वो उसके सारे उपर जाने लगते हैं बैस्टर बाहर आकर सहर के लोग और पूरे सहर को ही पपेट्स में बदनने लगता है तब तक हार्वी और मौनिका भी उपर पहुंच चुके थे हार्वी चुपता हुआ बैस्टर के नजदीक पहुंचता है और किसी तरह उससे वो डिस्क छीन लेता है और वो भाग कर उस डिस्क को वापस से उसके जगा पे लगा देता है जिससे उसके डैड और वो तीनों पपेट्स वापस से जिन्दा हो जाते हैं पर बैस्टर फिर से वो डिस्क हार्वी से छीन लेता है और उसे वहाँ उपर से नीचे फेक देता है पर उसके डैड उस ड्रैगन को लेकर आते हैं और उसे बचा लेते हैं, वो कहते हैं कि उसे किसी भी हाल में इस बैश्टर को हराना होगा, नहीं तो वो पूरे सहर को पपेट्स में बदल देगा, हरवी उसे रोकने बहुचता है, वो बैश्टर अपने बैट्स को उस पर हमला करने भेजता है पर ड्रैगन की आग से वो सारे बैट्स खत्म हो जाते हैं बैस्टर अब भी अपने पावर से उन पर हमला कर रहा होता है हर्वी उसके हमलों से बचने की कोसिस कर रहा था वो अपने डैड से उसका ध्यान भटकाने को कहता है और वो जाकर उससे वो डिस्क छीन लेगा वो सब बैस्टर की तरफ बढ़ते हैं उसके डैड वहां से जम्प करके बैस्टर तक पहुँचते हैं और वो जल्दी से कूद कर उसके हाथ से वो डिस्क छीन लेता है पर बैस्टर बेस्टर हार्वी को उसके वापस से असली रूप में लाने के लिए ठैंक्स बोलता है और वो गायब हो जाता है सारे लोग जो पपेट्स बन चुके थे वो वापस से ठीक हो जाते हैं उस डिस्क को म्यूजियम में रग दिया जाता है जिसे देखने के लिए बहुत से लोग आने लगे थे और उस puppet theater को भी सहर के लोगों के लिए फिर से खोल दिया गया और इसी के साथ ये movie यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो please do like and share the video and please subscribe to my channel and press that bell icon